हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Ashish Kashyap यूट्यूब channel में। दोस्तों, अगर आप हमारे channel पर नए हो तो यहाँ से इस channel को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। बेल को यहाँ से ऑल पर क्लिक करें ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। क्या आप अपना Snapchat account delete करना चाहते हैं? क्या आप जानना चाहते हैं कि स्नैपचैट अकाउंट परमानेंटली डिलीट कैसे किया जाता है? तो इस वीडियो को पूरा देखें। हेलो एंड welcome guys, मेरा नाम है Ashish Kashyap. चलो इसे देखने के लिए हम चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर। दोस्तों, आप देख सकते हैं मैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर आ चुका हूं। तो हम अपना स्नैपचैट ओपन करते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं स्नैपचैट ओपन हो चुका है। तो हम अपने अकाउंट वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों, आप देख सकते हैं मेरा अकाउंट खुल चुका है। तो हम सबसे ऊपर यहाँ पर क्लिक करेंगे सेटिंग वाले आइकन पर। दोस्तों, इसके बाद हम नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे। हम यहाँ पर जाएंगे सपोर्ट। सपोर्ट में यहाँ पर लिखा हुआ है I need help, हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। दोस्तों, इसके बाद हमें नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। हम यहाँ पर जाएंगे my account and security पर। दोस्तों, आप देख सकते हैं my account and security पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का फिर से एक नया पैनल ओपन हो जाएगा। हम यहाँ पर जाएंगे डिलीट my account में। दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर न्यू पेज ओपन हो चुका है और यहाँ पर सारी डिटेल्स लिखी हुई है कि अगर आप अपना अकाउंट डिलीट करते हैं तो कितना डाटा आपका डिलीट होगा और आपका अकाउंट है कितने दिनों में डिलीट होगा। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर आप अपना अकाउंट यहाँ से अभी डिलीट करते हैं तो उसके 30 दिनों बाद ये अकाउंट डिलीट होगा। जो 30 दिन है, 30 दिन तक आपका अकाउंट डीएक्टिवेट रहेगा और 30 दिन बाद ये आपका अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। आपको 30 दिन तक इस अकाउंट से फिर से लॉगिन नहीं करना है। अगर आप फिर से इस अकाउंट से लॉगिन करते हैं तो ये अकाउंट डिलीट नहीं होगा। तो दोस्तों, अकाउंट डिलीट करने के लिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे अकाउंट पोर्टल, हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर न्यू पेज ओपन हो चुका है। तो हम नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे। आप देख सकते हैं मेरा यूज़र नेम यहाँ पर लिखा हुआ है। हम नीचे की तरफ अपना पासवर्ड फिल कर लेते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं मैंने अपना पासवर्ड डाल लिया। उसके बाद हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा आ चुका है अकाउंट डीएक्टिवेट। दोस्तों, आप देख सकते हैं हमारा अकाउंट हमारे फ़ोन में अभी भी लॉगिन है। तो हम अपने अकाउंट में चलकर सबसे पहले इसे लॉग आउट करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर लॉग आउट का ऑप्शन आ रहा है, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों, आप देख सकते हैं मैंने अपना अकाउंट लॉग आउट कर दिया है। अब 30 दिन तक मुझे इस अकाउंट से फिर से लॉगिन नहीं करना है। 30 दिन बाद ये अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। तो दोस्तों, कुछ इस तरीके से स्नैपचैट का अकाउंट डिलीट किया जाता है। 30 दिनों तक इस अकाउंट से फिर से हमें लॉगिन नहीं करना है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे channel को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।